अगर आपका भाई प्रधान मंत्री होता तो तो क्या आप पतंग बेच रहे होते क्या फिर पेट्रोल पंपर, अटेंडेंट क्या किसी गौशाला में हेलपर होते अगर आपका बेटा प्रधान मंत्री होता तो क्या आप लाइन में पैसे लेने के लिए खड़ी होती हैं? जरा सोचिए, मैं विक्रम बजाज फिर एक बार लेकर आया हूँ खबरों के पीछे का रिसर्च और सच इस देश में परिवार में एक बंदा पॉलिटिक्स में जाए तो परिवार में दूर दूर तक सारे के सारे पैसों के धेर में खिलते हैं कवी आज हमारे पास हैं एक ऐसे नीता जो देश की सियासत की सबसे उची कुर्सी पर बैठे हैं लेकिन उनका परिवार कैसी आम जिन्दगी जी रहा है? नरेंद्र मोदी के बड़े भाई सोम भाई मोदी खुद तो मानते हैं कि वो नरेंद्र मोदी के भाई हैं पर उन्हें पता है कि प्रधान मंत्री के लिए सिर्फ सवासो करोड देश पासियों में से एक है चोटे भाई पंकज भाई गुजरात सरकार के माहिती विभाग में साधारन सी नौकरी करते हैं दूसरे बड़े भाई अमरुद भाई एक प्राइवेट कंपनी में फिटर के तौर पर रिटायर हुए हैं आज भी उनके परिवार में से किसी ने एरोप्लेन अंदर से नहीं देखा मोधी जी के दूसरे छोटे भाई प्रहलाद मोधी एक पेर प्राइश शॉप चलाते हैं उनकी 95 साल की माता जी थे माता जी नोड बंदी के बाद पैसे निकालने के लिए खुद लाइन में खड़ी दिखी थी अब जब हम छोटे थे तो हमारा गुजाना करने के लिए बे अडोस पडोस के घरों में बरतन साब करना, पानी भरना, मजदूरी करना आप कल्पना कर सकते हैं कि माने कितना कश्ट उठाय होगा नरेद्र बोदी के चचेरे भाई, अशोक भाई आट बाई चार फीट के किराय की दुकान में पतंग, पटाके और नाश्टी बेशते हैं बोड़े चचेरे भाई, भरत भाई, एक पेट्रोल पंपर अटेंडेंट हैं और उनकी पत्नी, रमीला बहन, बड़नगर के अपने चोटे से घर में ही खाने का सामान बेशती हैं मैंने देश वासियों, मैंने गर, परिवार, सब कुछ देश के लिए छोड़ा है पीसरे चचेरे भाई, चंदरकांथ, एक गौशाला में बतौर हेलपर काम करते हैं चोथे चचेरे भाई, अर्विन भाई, एक स्क्राप डीलर है जबकि पाँचवे चचेरे भाई, भोगिलाल ग्रॉसरी शौक चलाते हैं चाचा कांतिलाल और जहनतिलाल रिटायर टीचर्स हैं जहनतिलाल की बेटी लीना की शादी एक बस कंड़क्टर से हुई है मतलब की देश के प्रदान मंत्री का जीजा एक बस कंड़क्टर है परिवार को मोदी जी पर बड़ा गर्ब महसूस होता है लेकिन उन्होंने इस बात का कभी गलत इस्तमाल नहीं किया अब जरा सोचिए दूसरी तरफ है यूपी के मुलाइम सिंग यादव और अखिलेश यादव परिवार जो सत्ता की खींचतान में अपने स्टेट, अपने लोग, अपनी जिम्मेदारियां और अपना होश तक भूल चुके है गांभी परिवार जिसने अपने परिवार वाद से कितना बड़ा पॉलिटिकल इमपायर खड़ा किया और बिहार के लालू प्रसाद भी और वो खर्मों के खुटा लेकर अपने खांदान को माला माल करते आए हैं कश्मीर में भी लोगों का जो होना हो बो हो लेकिन अब्दुल्ला परिवार के एशो आराम में कोई कमी नहीं आई अब जरा सोचिए नरेंद्र मोदी ऐसे कैसे प्रदान मंत्री है जो इतने बड़े पतपर होने के बावजूद अपने परिवार के लिए कुछ नहीं करते हैं क्यों जवाब साफ है ये 25-50 लोग नहीं बलकि सवा सो करोड भार्तिय ही उनका परिवार है जरा सोचिए क्या देश को ऐसा निस्वार्द प्रदान मंत्री कभी मिला है क्या तो कभी मिलेगा ये जरा सोचिए